हालो फ्रेंड्स आज का जो प्लान है 15 फीट बाई 45 फीट में है जैसे कि अपने टाइटल्स में देखा ही है यह जो प्लॉट है हमारे क्लाइंट मिस्टर राम आउतार राजपूत जी का है जो कि राजपूत शतिफगर से फिलों करते हैं उनके लिए नक्सा बनाया गया है त मिल जाएगा तो उसके लिए आप हमसे कॉंटक्ट कर सकते हैं तो चलिए समझते हैं आज का प्लान यहां पे जो है हमारे घर के अंदर जाने के लिए इस और यह वेस्ट फेसिंग का यह वन साइड ऑपन प्लॉट है बाकी यह तीनों तरफ से यहां पे घर बन चुके हैं र और यहां पे तो यहां पर बाहर से इसमें बाहर से बाहर से देखने भी बहुत अच्छा आता है अगर यहां पर यहां पर लोहे की ग्रिल्स लगाते हैं तो यहां पर अभी हमरां अपने घर केंदर जाएंगे यहां पर बालकine की जाता है आपको एदि के डिवे सबस्चे एष्ट अर्पर कार परकिंगे पारकिंगी जाने के लिएature केशित प्रियंग runs पड़े। तो जिससे हम अपने कार को लेकर अपनी कार पार्किंग में चले जाएंगे तो जैसे हम कार पार्किंग एंटरी करते हैं हमारी कार यहां पर पार्क हो जाती है और यहां पर जो है कार पार्किंग के लिए आपको जो स्पेस मिल जाता है भी पहसे से उपन करेंगे और यहां करने के बाद हमारी उपर की तरफ जा रही है पहला जो कदम पढ़ेगा यहां पी पढ़ेगा दूसरा दूसरा चौतां पांचवा कदम यहां 12 step हमों को चड़ने के लिए ब multif पर चौड़ाई यहां पर चौड़ाई में आपको सिर्या पर चौड़ाई में आपको सिर्या स्टेप्स वो दिया गया है यहां पर चौड़ाई की लिए यूज़ करेंगे और इसमें चौड़ाई रहता है इसके नीचे आपको काफी स्पेस मिल दाएगा आप यहां पर चाहें तो यहां पे चोटा साय आप बातरूम भी बना सकते हैं या अगर नई बना चाहते तो इसके नीचे आप यहां पर यहां पर रख सकते हैं सब्सक्राइब करें अगर आगे बढ़ते हैं तो यहां पर आपके लिए अपलोड करने वाला उसी चैनल पर आप चैनल को हमारे देखते रहें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें अगर आपको वीडियो अच्छे लगते हैं तो चलिए अभी आगे बढ़ते हैं तो यहां पर हम कार पाकिंग से आगे बढ़ेंगे तो यहां पर हम चले जाएंगे अपने हॉल में सबसे पहले आपको मिल जाता है हॉल जो की 14.2 इंच की लंबाई में है और 8.3 इंच की चोड़ाई है यहां पर एक विंडो मिल जाता है जो की धाई फिट चोड़ा है 2.6 चोड़ाई में है 4 फिट इसकी लंबाई आप रखेंगे तो इदर से बाहर से जो रस्तनी आगी कारभागिन की तरब से वो सीधे हमारे हॉल के अंदर जाएगी यहां पर प्रोबर उजाला रहेगा इसके लिए वैसे एक और विंडो भी इसके बारे में मैं बात करूंगा लेकिन इससे पहले मैं बात कर लेता हूं यहां पर टोइलेटन बातरूम की यहां पर 5 फिट की लंबाई है 5 फिट नौइट की चोड़ाई है तो होल की में आने के बाद यहां पर 5 फिट चोड़ा आपको दोर मिल जाता है और इधर से होत अंदर की तरफ open होगा यहां पे जैसे कि अब देख रहा है कि स्टिंग के लिए शोफे वगर अगरे प्लेस्ट लिए हैं और यहां पे जो है हमारी डाइनिंग के लिए आपको इस पेस भी दिया गया है आप आराम चार तच्छे रोग बैठ सकते हैं बात कराता है मैं दूसर के अंदर भी उचाल आ रहाएगा तो हॉल में आपको दो विड़्ो मिल जाते हैं अभी बात करते हैं तो हॉल से आगे बढ़ेंगे तो यहां पर आपको एक मिल जाता है पैसे जो कि तीन के तीन चोड़ा है तो दर से बते हम अपने बैडरूम के तरफ जाएंगे और यहां पर आपको एल टैप का कबिनेट मिल जाता है यहां पर देखवा रहा है की है और यहां पे टी लिखैत की तो आप्ने पासे चोड़ाया बिपट की इतरों धूचन आपकर हो इसको कवर कर देंगे तो इसके तुरूर रोशनी आएगी और ताजी हवा का भी सर्कुलेशन होगा तो हमारे घर में प्रॉपर वेंटिलेशन अच्छे सा होता रहेगा तो मैं एक और दोर यहां पर दिया गया है इसके बात करना है यहां पर जो है डाइफिट चोड़ा दोर दिया गया है तो इसको उपन करेंगे तो आप इस जगह पर ग्राउंड फ्लोर में इस जगह पर आप जाएंगे तो यहां पर जब आप जाएंगे तो यहां पर जाल कोई लेकिन नीचे में जगह का इस्तेमौं कर पाएं इसके लिए दोर दिया गया है यहां पर पर टो इस तो विद्धार के दिवारा चिच्र के तरफ निकल जाएता तो अभी चलिए बढ़ते हैं अपने रूम की तरफ यहां से पैसे चो होते हो भी बढ़ जाएंगे अपने रूम के तरफ यह हमारा बेडरूम है यहां पर चौदे फीट दो इंच की लगभाई है 10 फीट की इसकी चोड़ाई है यहां पर आपको काफी एक अच्छे साइज मे मたइन ना फैसे के दिखाए गए तो चलिए भी इसम्ne बात करते हैं वौल साज जिसकी और यहां पर आप अपर आप के लिए जो आ देख रही हिसा यह सारे कॉलम से जो से लिए और और ऑलत वाले शायप dangled इघ्वारां के 2 बडोंग हैं तो यहां पर इस नहां पर में आप पिन कलम में जो देख रहे हैं यह कॉलम है कॉलम के साइज मैंने आपको बदा दिये कि 9 इंच बाइद 9 इंच यह कॉलम जो है आप ग्राउंड प्लोर और फ्रस्ट प्लोर तक बनाने के लिए इसका इस्तमाल कर सकते हैं यहां पर बाद कर लूँ तो फ्रंट वाली जो यह वा इसके लिए आप हमारे यह जो है कि काफी अच्छा घर बना सकते हैं इस पॉलम और इसके सपोर्ट से चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में जो कि नेक्स वीडियो इसका फर्स्ट बोर का होने वाला है तो हमारे चैनल को देखते रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें हमारी वास्ट अब जाई करने के लिए थैंक्यू फर वचिंग इस पीजिए